Hey guys, welcome back to my channel. मैं संगीता Sangeeta Ki recipe में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ कचौड़ी। हरे मटर से बनाएँगे इस नाश्ते को। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी होता है। तो यहाँ पे हमने लिया है एक कटोरी हरे मटर, आप देख सकते हैं। तो मार्केट में अभी ताज़े ताज़े मटर आ रहे हैं, तो क्यों ना चलिए बना लेते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने एक लिया है जार। जार में मटर को डालेंगे और मटर को अच्छे से डाल के इसमें हम डालेंगे अदरक का टुकड़ा, जो हमने छिलके अच्छे से रख लिया है। अदरक का टुकड़ा डाल के और कुछ इसमें डालेंगे लहसुन की कलियाँ, जिससे हमारा ये स्वाद है अच्छा आएगा, इसीलिए डाल रहे हैं। और यहाँ पे मिर्चा डाल रहे हैं। मिर्चा आप अपने तीख, तीखे की अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर बच्चों को खाना है तो थोड़ा सा कम डालें। तो यहाँ पे हमने मिर्चा को डाल के अच्छे से इसका हम एक दरदरा स्टफिंग बनाएँगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं रखना है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे हमारा स्टफिंग अच्छे से बन गया है। बहुत दरदरा है, मतलब एकदम एक ही मोड़ पे हमने इसको चलाया है एक बार बस। तो चलिए इसको हम प्लेट में अच्छे से ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सभी को अच्छे से हम इसमें निकाल लेते हैं स्टफिंग को। और यहाँ पे रखे हैं गैस, गैस पे रखे हैं, कढ़ाई में डाल दिए हैं रिफाइंड का तेल दो चम्मच। और तेल जैसे ही गर्म होते ही हमने इसमें डाल दिया है जीरा। जीरा को अच्छे से क्रकल हो जाने देंगे और फिर इसको हम डाल देंगे उसी स्टफिंग को जो हमने पीस के रखा है। सभी को अच्छे से डाल के बढ़िया से चलाएंगे। स्टफिंग को डालते ही गैस पे इसका कलर चेंज होने लगता है और ये बहुत ही अच्छा सुंदर स्वाद आता है। और यहाँ पे डालेंगे हल्दी आधा चम्मच, नमक अपने स्वाद के अनुसार और धनिया का पत्ती को डाल के अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेते हैं। दो मिनट तक इसको हम भूनेंगे जब तक इसका कच्चापन न चला जाए और ये ड्राई हो जाए। अच्छे से भूनने के बाद दो मिनट हमारा यहाँ पे हो गया है। तो चलिए अच्छे से इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमने स्टफिंग को निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। तो जब तक ये स्टफिंग ठंडा होगा तब तक हम यहाँ पे लगा लेते हैं मैदा। यहाँ पे लिया है बॉल, बॉल में डालेंगे एक कटोरी मैदा। यहाँ इस नाश्ते को आज मैं नाश-, मैदा से बना रही हूँ, आप चाहे तो आटा से भी बना सकते हैं। मैदा में डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड का तेल, जिससे हमारा जो डोर है सॉफ्ट और मुलायम होगा। और यहाँ पे डाल देती हूँ एक छोटे चम्मच नमक। नमक को हम डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। और यहाँ पे अजवाइन है और मंगरेला, इससे हमारी जो कचौड़ी होती है टेस्टी बनता है। इसीलिए ज़रूर से अजवाइन और मंगरेला को डालें। तो चलिए एक सॉफ्ट बहुत ही मुलायम डोर लगा के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा डोर जो लग के है, तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ थोड़ा सा। इस डोर को लगाएँ तो हमेशा जब भी लगाएँ तो मुलायम लगाएँ, नहीं तो स्टफिंग हमारा बाहर निकल जाएगा। तो चलिए सभी को अच्छे से रख लेते हैं। यहाँ पे मैं लोहिया को काट के अच्छे से रख लेती हूँ। लोहिया को बराबर बराबर में बना के। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब लोहिया को उठाएँगे और हाथों से अच्छे से गोली बना के अंगुलियों से इसको हम बनाएँगे कटोरी। और कटोरी में बना के हम स्टफिंग को अच्छे से भरेंगे। आप कम या ज़्यादा बना सक भर सकते हैं। इसको मुंह को हम अच्छे से दबा देंगे ताकि हमारा स्टफिंग जो है बाहर न निकले। ये देखिए, और हाथों से अपने गदोरी में रख के इसको अच्छे से हम प्रेस करेंगे। तो अब क्या करना है, सभी को अच्छे से हम इसी तरह से भर के रख लेते हैं। तो यहाँ पे भर के रख लिया है और उठाएंगे एक और अच्छे से हम मैदा में डिप करेंगे और डिप करके इसको एकदम हल्के हाथों से बेलन को दबा दबा के पूड़ी को हम बना लेंगे। बहुत ज़ोर से नहीं दबाना है, नहीं तो स्टफिंग निकल जाएगा। ये देखिए बनके अच्छे से पूड़ी तैयार हो गया है। तो चलिए सभी को अच्छे से इसी तरह से हम बेल के रख लेते हैं। तो पूड़ी हमारा भर के एकदम तैयार हो गया है। तो चलिए यहाँ पे रख लेते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिए हैं रिफाइंड का तेल। तेल जैसे गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे कचौड़ी को। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैदा का इस्तेमाल हम किए हैं। तो गैस के फ्लेम को हमेशा मीडियम रखें, बहुत तेज़ न रखें, नहीं तो ऊपर से मैदा जल जाएगा और अंदर से पूड़ी कच्चे रह जाएंगे। तो घुमा के इसे करेंगे जब तक दोनों तरफ अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए पूड़ी हमारी फूल के तैयार हो गई है। आटा का कचौड़ी तो हम हमेशा खाते रहते हैं, कभी-कभी मैदा का भी कचौड़ी खाना चाहिए, अच्छा लगता है। तो चलिए हम इसी तरह सभी पूड़ी को या कचौड़ी को निकाल लेते हैं छान के।
सभी कचौड़ी को हमने अच्छे से छान के, जब भी आप कचौड़ी को छानिए तो उस, उसको हल्का हल्का कलछुला से प्रेस करते जाइए ताकि हमारी और डबाडब फूल के तैयार हो जाएगी कचौड़ी। तो चलिए सभी को हम अच्छे से निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमारा नाश्ता बनके एकदम रेडी हो गया है, फूली फूली कचौड़ी मटर की। तो इस तरह नाश्ता आप लोग भी बनाइए और खाइए, बताइए कि कैसा लगा बनाने का तरीका मेरा। मैं आपको एक कचौड़ी तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुगंध आ रहा है इसका, और देखने में जितना अच्छा है उतना अच्छा खाने में भी है, इसका स्वाद अच्छा लगेगा।
तो फ्रेंड्स, रेसिपी अगर अच्छी लगे लगी हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।